खूब सूरत मौसम है आज एक बड़िया मुकाबले के लिए फिच एकदम सपाट नजर आती है बैटिंग फ्रेंडली है याने की बोलर्स को करना पड़ेगा हैद्स चुना है कप्तान ने and हैद्स इटेस केंद बाजी के लिए परिस्थितिया अनुपूल है प्रीज पर आये हैं अधुत्तम खिलाडी सरकल में है पाव पले का समय है तो फिर बल्ले बाजों को एकसलरेटर पे दबाना होगा पाउंग इस फील्ड प्लेस्मेंट को देखकर ये अंदाजा लगाना कठिन है कि अगला मूव क्या होने वाला है गेंद बाज का ये है दूसरा क्या अच्छी पहल कर पाएंगे बल्ले बाज फील्डरों गेंद बाज का अच्छा ताल मेल बड़िया थ्रो इस सिंगल के साथ की है पारी की शुरुवात पहली गेंद पर गवादिया अपना विकेड फील्डिंग यूनिट की मदद के चलते मिली एक बड़ी सफलता लुकुल साधारन बल्ले बाजी अब इन्हें सिरफ अपने बेसिक्स के साथ जुड़े रहना है अगर नीव मजबूत होगी तो इमारत बड़ी भी खड़ी हो सकती है तो आसा गेंद को हवा में फ्लाइट दी है टॉप स्पिन का किया है इस्तमाद बैक स्पिन पर नज़र डालिए चतुर गेंद बास तर्शनिय फील्डिंग का मुझायरा इस फील्डर के द्वारे हवा में थोड़ी तेज है फ्लिपर ये गेंद है चकित बल्लेबास हवा में तेज जरूर थी लेकिन मिला अतरिक उचाल ये है टॉप स्पिनर की खास बाद बोलर बहुत कॉन्फिडेंट है कि इस बार तो बल्लेबास गया बोलर बहुत निराश है इस डिसीजन से यहां DRS रिव्यू लेना थोड़ा सा रिस्की हो सकता है एक और किफायती ओवर गेंद बाजी यूनिट से आफसाइट पे अभी भी फील्डर्स का जमावड़ा है स्पिनर के हाथ में है गेंद देखते हैं कैसा बुगते हैं ये जाब इस बार राउंड दस टंप्स परिशान करना चाहते हैं बल्लेबास को नई लाइन से सूपब दूसरा बोलर की अपील कीपर ने दिया उनका साथ लेके नमपायर ने कहा बोलर बहुत निराश है इस डिसीजन से फील्डिंग कैप्टन है इस डिसीजन को रिव्यू किया जाए है नॉट आउट करार दिया है अंपायर ने बढ़ी आगें कोई रन नहीं दूसरा डालने का प्रयास तो कर रहे हैं लेकिन विकेट की आस क्या वो हो पाएगी आज बोलर बहुत कॉंफिडेंट है कि इस बार तो बल्लेबास गया बोलर बहुत निराश है इस डिसीजन से थोड़ी सी गुफ्तगू फील्डिंग कप्तान ने कहा कि हम रिव्यू करना चाहते हैं ये डिसीजन अंपायर का ओरिजिनल डिसीजन कायम रहेगा चतुराई भरा मिश्रन गेंदबास को फिर नहीं मिला रूम खामोश वो है और स्कोर बोर्ड भी ओर दर स्टम्स गेंदबासी का फैसला लेकिन क्या पारी ओवर कर पाएंगे ये बल्लेबास की यू मेस आई हेट गेंदबास के खाते में विकेट तौफे में दे गए अपनी विकेट इनको सिर्फ अपना रोल अदा करना है कहते हैं न स्लो एं स्टेडी विंस दरेस फ़रा मीचे की तरफ रही है गेंद चतुराई वाली बोलिंग गेंदबास की खाते में किये हैं चार रंजमा जबर्दस शॉट से की है शुरुआद कहते हैं न चेंज इस दी उनली कॉंस्टेंट यहां साइड बदली गेंदबास में चतुर है गेंदबास दूसरे से छकाया बल्लेबास को तस्पिन के वेरिएशन से अनप्लेबल थी यह गेंद जाके लगी स्टम्स पर गिलियां बाहर गिलियां बाहर एक चोर पर विकेट के बाद विकेट गिरती जा रही है गेंदबास दूसरे स्ट्राइक रेट को थोड़ा सा बड़ाना होगा आफ साइड पे अभी भी फील्डर्स का जमावड़ा है स्पिनर के हाथ में है गेन देखते हैं कैसा बुगते हैं ये जान इनके तरकश में बहुत सारे तीर दूसरा डाल के चकित किया बल्ले बास का बल्ले बास के मन में है थोड़ी सी शंका अभी भी है खामोश टॉप बोलर की ये है टॉप स्पिन सही समझ बूज के साथ पकड़ा इस कैच को हलकी सीती खता और नहीं खुला खाता इद कुल साधारन बल्ले बासी मिडल ओडर का बल्ले बास अब प्रदान पर है और उमीद यही है नियांत्रण प्रदान करेंगे वह अपनी टीम को चतुर है गेंद बास दूसरे से छपाया बल्ले बास को रियाउट करार दिया है अंपायर ने लगता है कि अब रिव्यू की तरफ जाएंगे जी हाँ बिसीजिशन रिव्यू 30 अपायर इन्वाल आप प्रदान लूसरे स्प्रदान वेशाएंगे जी हाँ प्रदान प्रदान थीजिशन रिव्यू सुझ अंपायर इन्वाल रिव्यू विक्ट्स हैंगे You can stick with your decision. It will appear on screen now. Quality bowling, बिल्कुल स्टंप्स के सामने पाए गए leg before cut decision गेंदबास के पक्ष में. दो गेंदों पर दो विकेट चटका चुके हैं, गेंदबास हैट्रिक पर आएं. दूसरे छोड़ पे लगाता विकेट्स गिरती जा रही हैं, ये नए बल्लेबास हैं क्रीज पर, तो ये इनको कोशिश करनी है कि क्रीज पर डटे रहें, जमे रहें. इस विकेट के साथ मिल गए इनको है ट्रेक, इनकी जोली में है सारे ट्रेक, सही जज्मेंट का, सही नतीजा, बढ़िया कैच, एक और सफलता. मिडल ओर का बल्लेबास अप्रीज पर, तो उमीद यही है कि स्टेबलाइज करेंगे इस पारी को. फ्लिपर डाली, तेजी से अंदर, बल्लेबास अपने शॉट से निराश ज़रूर है, क्योंकि पकड़ा गया है कैच. पहली गेन बन गई, आखरी गेन, खाते में एक रन भी नहीं, गोल्डन डाक. बहुती रोचक फैसला कप्तान का लोर ओर्डर बल्लेबास को प्रमोशन दी है बैटिंग ओर्डर में. दूसरा डालने का प्रयास तो कर रहे हैं, लेकिन विकेट की आस, क्या वो हो पाएगी आज? इस नंबर पे बैटिंग करते हुए देखते नहीं हैं हम इनको, खैराज इनको बेसिक्स के साथ जुड़े रहना होगा, लंबी पारी खेलनी होगी. आफसाइट पे अभी भी फील्डर्स का जमावड़ा है, स्पिनर के हाथ में है गेंद, देखते हैं कैसा बुद्धे हैं ये जाएगा. सूपब दूसरा, स्माश्ट, खूबसूरत टाइमिंग, जबर्दस शॉट, क्या कमाल का शॉट है ये, पहली गेंद पर छक्का, इससे बहता शुरुआत, कहां है संभव? गेंद प्लान में बदलाव, साइट चेंज की, गेंद बाज ने, क्या प्लान को एग्जीक्यूट कर पाएंगे सही से? स्टंक्स बिखर गई है चारों और, आम अच्री हैपी, कि बैट्मन मैंने नहीं हूँ. तौफे में दे गए अपनी विकेट, अगर मैंने ऐसा की, अब तो सिरफ पुछले बल्ले बाज बचे हैं, लेकिन, यू नेवर नो, वाट माइड जस्ट हबने. फ़र बैक स्पिन पर नजर डालिए, चतुर गेंद बास. सही ठिकाने पर गेंद, बल्ले बास खामोश. पैट्समन के रिदम को बदलना चाहते हैं, साइड बदली है लेकिन क्या, भागे बदलेगा गेंद बास का. फिलिपर डाली, तेजी से अंदर, बल्ले बास संकट में. वन बाउंस और चौका. इनके तरकश में बहुत सारे तीर, दूसरा डाल के चकित किया बल्ले बास को. अब गोल्स दफेंगा, अमपारिंग डिसीजन से बल्ले बास बिल्कुल ना खुश. फैट्समन मांगने वाला है रिवियू, रेफर करेंगे इस डिसीजन को. यह आउट करार दिया है अमपार ने. एक के बाद एक और विकेट, एक और सफलता के इंदबादी यूनिट के लिए. अब आया है वो बल्ले बास. जबर्दस्त अंदाल्स में ओफ दे मार्क. इस बॉल को रोपना मुश्किली नहीं, ना मुम्किन हमेरे दोस्त. दो से तीन भले, दो तो मिल चुके, क्या मिलेगा तीसरी गेंद पर एक और चौका. ऐसा लगता है, चार का पहाड़ा पढ़ रहे हैं. पॉफेक्ट डिलिवरी, आश्चा रहे चाकित रहे बल्ले बास, सटी गेंद, डॉट गेंद. कोशिश तो भर्सक की है गेंद बास ने, लेकिन बल्ले बास के सामने एक नहीं चल रही. क्या खूबसूरत अंदाज में विजे प्राप्त की खिलाडी ने. क्या कमाल का प्रदर्शन देखा हमने, टीम ने मुकाबला भी जीता है और विपक्षी टीम को भिल्कुल किया है बेज़ुगा. गेंद के साथ मैच को पल्टा, बैट के साथ मैच को लब्का, इसे कहते हैं टू आल राउंड परफॉर्मेंस, मैन ओ दम मैच इनी को मिलेगा. कर दो हौता मैच को का दूँ क्याहिए और भी से दो कि लुईर्ण देखा है और हमने दो कि बहूता है और भी सेंदे़ुर्मेश्गी, विझाश्ण प्रुद़ुर्मेश्पट्स्तरी.